राधे राधे दोस्तों, आज हम बनाएंगे स्पेशल सब्जी chana dal lauki की। स्पेशल इसलिए क्योंकि हमारा जो महापर्व है ना छठ पूजा, उसके पहले दिन चार दिन का ये पूजा होता है, उसके पहले दिन ना ये सब्जी ज़रूर से बना के खाया जाता है। जो भी व्रत रखती हैं ना उनको ये सब्जी बना के देते हैं। और वो chana dal lauki ki sabji बिना मसाले के सिर्फ हल्दी नमक डाल के इसे बनाया जाता है। और जो व्रत करती है ना उनको ये सब्ज़ी खाना रहता है। तो बहुत ज़्यादा टेस्टी ये सब्ज़ी बन के तैयार होता है। हमारे यहाँ तो इसे प्रसाद की तरह खाते हैं। तो चलिए आज ना हम आपके साथ उसकी रेसिपी शेयर करते हैं। सबसे पहले आपको चना दाल को फुला के ले लेना है, साथ में लौकी को कट कर लीजिए। ताज़ा एक लौकी लिए हैं। और पता है छठ पूजा के समय में ना हमारे यहाँ लौकी बहुत ज़्यादा महंगा हो जाता है। तो यहाँ पे हम लौकी कट करके ले लिए हैं। कढ़ाई में डाले हैं तेल, इसमें डाल देंगे जीरा, आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। थोड़े से यहाँ पे मेथी के दाना डाल देंगे, दो तीन सूखी हुई लाल मिर्ची डाल देंगे और इसे थोड़ा सा भून लेंगे। एक तेज पत्ता भी यहाँ पे हम तोड़ के डाल दिए हैं। हल्का सा इसे भून लीजिए। अब इसमें हम डाल देंगे लौकी जो कट करके रखे हैं। और हमारे यहाँ ना लौकी को सजमन कहते हैं हमारे मिथिला में। और यहाँ पे चना दाल भी रख देंगे और स्वाद के अनुसार नमक भी यहीं डाल देंगे, हल्दी पाउडर भी यहीं पे डाल देंगे, आधे चम्मच हल्दी पाउडर डाल रहे हैं। और मिर्ची पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर थोड़ा सा हम कलर के लिए यूज कर रहे हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। और इसे डाला नहीं जाता है, हम यहाँ पे बस कलर के लिए डाल दिए हैं। अच्छे से मिक्स करके कवर कर देंगे। स्लो आंच पे इसे हम पकाएंगे दो तीन मिनट। दो तीन मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे ना, आप देखिएगा इसमें बहुत सारा पानी छूट जाता है। लौकी में ना बहुत सारा मॉइस्चर रहता है, तो अलग से आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर पानी नहीं छूट रहा है, मतलब लौकी थोड़ा ताज़ा नहीं रहता है ना, तो पानी नहीं छूटता है, तो आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिएगा। हम पानी नहीं डाले हैं, बिना पानी डाले ढक ढक के इसे स्लो आंच पे पकाए हैं करीब छः सात मिनट, या आप इसे तब तक पका लीजिए जब तक चना दाल लौकी अच्छे से सीज ना जाए। तो यहाँ पे हम चेक कर लिए हैं, चना दाल और लौकी दोनों बहुत अच्छे से पक चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम मैश करके देख लिए हैं। तो बस सब्जी अब तैयार है, इसे आप कर लीजिए सर्व। और चावल के साथ, इसके साथ ओल का चोखा भी रहता है, तो हमारे यहाँ इसे छठ पूजा के पहले दिन ज़रूर से खाते हैं। और हो सकता है अलग-अलग जगह पे बिहार में ही थोड़ा अलग-अलग तरीके से बनता होगा, पर ये हमारे यहाँ का रेसिपी है, हमारे घर में ऐसे बनता है। तो ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी ये सब्ज़ी बनके तैयार होता है और बनाना भी आसान है। ट्राई कीजिएगा, एक बार बनाइएगा, बताइएगा कैसा लगा रेसिपी। रेसिपी अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।